साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है अनजानी मदद। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, तारा की शादी को पाँच साल हुए थे। जब तारा के घर पर संतान का जन्म होने वाला था, तब तारा अपने मायके में जा रही थी। तारा के पति उस समय शहर से बाहर थे। जिस रिश्ते के भाई को स्टेशन से ट्रेन में बिठाने के लिए तारा के पति ने उसको कहा था, वो भाई लेट होती हुई ट्रेन की वजह से रुकने के मूड में नहीं था, इसीलिए सामान सहित तारा को प्लेटफॉर्म पर बनी हुई बेंच पर बिठाकर चला गया। गाड़ी पांचवें प्लेटफॉर्म पर आने वाली थी। तारा के पास सामान बहुत ज़्यादा था। सामान ज़्यादा होने की वजह से तारा ने एक कुली से बात कर ली। बेहद दुबला पतला बुजुर्ग, पेट पालने की व्यवस्था उस बुजुर्ग की आंखों में थी। एक याचना के साथ सामान उठाने को आतुर तारा ने उसे बीस रुपए में तय कर लिया और तारा टेक लगाकर बैठ गई। तकरीबन एक घंटे के बाद गाड़ी आने की घोषणा हुई, लेकिन वो बुजुर्ग कूली तारा को कहीं दिखाई नहीं दिया। उसे कोई दूसरा कूली भी खाली नजर नहीं आ रहा था। ट्रेन छूटने पर वापस घर पर जाना भी तारा के लिए संभव नहीं था, क्योंकि रात का एक बज चुका था। तारा का मन घबराने लगा। तभी वो बुजुर्ग दूर से भागकर आता हुआ दिखाई दिया। तारा के पास आकर बोला, चिंता ना करो बिटिया, हम गाड़ी में चढ़ा देंगे। भागने की वजह से उस बुजुर्ग की सांसें फूल रही थी। उसने जल्दी से सामान उठाया और आगे चलने का इशारा किया। सीढ़ी चलकर पुल से पार जाना था, क्योंकि अचानक से ट्रेन ने अपना प्लेटफॉर्म बदल दिया था। अब वो ट्रेन नौ नंबर के प्लेटफॉर्म पर आ रही थी। सांस फूलने की वजह से वो कूली धीरे धीरे चल रहा था और तारा भी तेज चलने की हालत में नहीं थी। गाड़ी ने सीटी दे दी। तारा ने भागकर अपना स्लीपर कोच का डिब्बा ढूंढा। डिब्बा प्लेटफॉर्म खत्म होने के बाद इंजन के पास था और वहां पर प्लेटफॉर्म की लाइट भी नहीं थी और वहां से चढ़ना भी बहुत मुश्किल था। तारा पलटकर उस कूली को आता हुआ देखकर ट्रेन में चढ़ गई। तुरंत ही ट्रेन चलने लगी। वो कूली अभी भी दौड़ ही रहा था। हिम्मत करके उसने एक एक सामान रेलगाड़ी के पायदान के पास रख दिया। अब आगे बिल्कुल अंधेरा था। जब तक तारा ने हड़बड़ाए और कांपते हाथों से बीस रुपए का नोट निकाला, लेकिन तब तक कूली की हथेली दूर हो चुकी थी। कूली के दौड़ने की रफ्तार तेज हुई, साथ ही साथ ट्रेन की रफ्तार भी तेज हो गई। अब तो बेचारी तारा बेबसी से उस कूली की दूर होती खाली हथेली देखती रही। फिर उस कूली का हाथ जोड़ना आशीर्वाद की मुद्रा में, उसकी गरीबी, उसका पेट, उसकी मेहनत, उसका सहयोग सब एक साथ तारा की आंखों में कौंध गए। उस घटना के बाद जब तारा के घर पर बच्चे का जन्म हुआ, तब तारा दोबारा स्टेशन पर उस बुजुर्ग कूली को खोजती रही, मगर वो तारा को कभी दोबारा नहीं मिला। आज भी तारा जगह जगह दान करती है, अनजाने लोगों की मदद भी करती है, मगर आज तक कोई भी दान वो कर्जा नहीं उतार पाया जो उस रात उस बुजुर्ग की कर्मठ हथेली ने किया था। साध संगत जी, कुछ लोग हमारी ऐसी मदद कर जाते हैं कि हम उनका बदला चाहकर भी नहीं उतार सकते। कुछ कर्ज ऐसे होते हैं जो कभी उतारे जा ही नहीं सकते। रात का समय था, तकरीबन ग्यारह बज रहे थे। अचानक से महेश के घर की घंटी बजी। महेश हैरान हो गया कि इतनी रात को कौन आ गया। दरवाज़ा खोलकर महेश घर के बाहर आया तो देखा कि घर के सामने एक वृद्ध सज्जन खड़े थे। एक ऑटो पर आए हुए थे, तेजी से हाँफ रहे थे और उस सज्जन ने महेश को पूछा, बेटा आपका नाम क्या है? महेश ने अपना नाम बता दिया। वृद्ध सज्जन ने कहा, हे भगवान, तेरा लाख लाख धन्यवाद, घर मिल गया। महेश को कुछ समझ नहीं आया। वृद्ध सज्जन ने महेश को कहा, क्या मुझे पानी मिलेगा? महेश ने कहा, आइए आप घर के अंदर आइए। महेश ने उन सज्जन को पानी पिलाया। उसके बाद उस वृद्ध सज्जन ने महेश के हाथों में एक चिट्ठी दी। महेश ने चिट्ठी को पढ़ा। पढ़कर वो दूसरे कमरे में गया। पाँच मिनट के बाद महेश वहां वापस आया और उस ऑटो वाले से कहने लगा, भाई साहब आप चले जाइए। और महेश ने उस वृद्ध सज्जन का सामान उतारा, उन्हें घर के अंदर ले गया और कहने लगा, रात बहुत हो गई है, आप सो जाइए, मैं आपका काम कल सुबह कर दूंगा। उस चिट्ठी में महेश के पिता ने महेश के लिए कुछ लिखा था और वृद्ध सज्जन ने कहा कि आपके पिता ने मुझे भरोसा दिलाया है कि मेरा बेटा आपका काम ज़रूर करेगा। आप बिना किसी चिंता के निसंकोच मेरे बेटे के पास चले जाएं। साध संगत जी, बात ये थी कि उस वृद्ध सज्जन के एकमात्र बेटे का अचानक से एक सड़क दुर्घटना में देहांत हो गया था। सिर्फ बुजुर्ग दंपत्ति घर पर थे और लालन पालन की दिक्कत होने लगी थी। यहाँ तक कि दैनिक जीवन के खर्चों की पूर्ति भी नहीं हो पा रही थी। वो वृद्ध सज्जन तो अपने बेटे की मृत्यु का कंपनसेशन लेना नहीं चाहते थे, लेकिन जब उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा तो मजबूरी में उन सज्जन को कंपनसेशन लेने का सोचना पड़ा। और जब कार्यवाही आगे बढ़ी तो पता चला कि एक कागज है जो उन्हें दिल्ली में जाकर सर्टिफाई कराना पड़ेगा। सालों साल वो वृद्ध सज्जन अपने छोटे से गांव से बाहर नहीं गए थे। दिल्ली तो उन सज्जन के लिए बहुत ही बड़ा शहर था। इतने में उनके पुराने मालिक ने अपने बेटे के नाम से चिट्ठी बनाकर दी कि जाओ, मेरा बेटा महेश आपकी मदद करेगा। अगले दिन सुबह वो वृद्ध सज्जन उठे, महेश ने उनको बढ़िया नाश्ता कराया, अपनी गाड़ी में बिठाया। महेश ने छुट्टी ले ली। छुट्टी लेकर वो ऑफिस में गया, जहां बहुत मेहनत मशक्क़त करके आखिरकार वो दस्तावेज निकलवाए गए। दस्तावेज सर्टिफाइड कराने के बाद महेश ने उन वृद्ध सज्जन के बस की टिकट करा दी। टिकट के साथ मिठाई का एक डिब्बा भी दिया और महेश बस स्टैंड पर उन्हें छोड़कर निकलने ही वाला था कि इतने में वृद्ध सज्जन ने हाथ जोड़कर कहा, महेश तुम्हारे पिता धन्य हैं जो उन्होंने तुम्हारे जैसी संतान को पैदा किया। वो बहुत भाग्यशाली हैं। क्या तुम कुछ कहना चाहते हो? मैं तुम्हारे पिता को तुम्हारा संदेश दे दूंगा। उनसे कहना तो मुझे भी बहुत कुछ है, पर अगर तुम्हें अपनी कोई बात अपने पिता तक पहुंचानी हो तो मैं पहुंचा दूंगा। महेश एक पल के लिए शांत हो जाता है, फिर धीरे से कहता है, माफ़ कीजिएगा, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। वृद्ध सज्जन बोले, कहिए ना बेटा। महेश ने कहा, अंकल मैं वो महेश नहीं हूँ जिससे आप मिलने आए थे। उस पर वृद्ध सज्जन ने हैरानी से कहा, पर बेटा तुम्हारे मकान के बाहर तो महेश निवास लिखा हुआ था। वो महेश बोला, हाँ वो मेरा महेश निवास है, मेरा नाम भी महेश है, लेकिन मैं वो महेश नहीं हूँ जिसे आप ढूंढने आए थे। उस वृद्ध सज्जन को कुछ समझ नहीं आया तो महेश बोला, कल रात को जब आप मेरे घर आए तब आप हाँफ रहे थे, लेकिन आपकी आंखों में वो उम्मीद थी कि महेश आपकी मदद ज़रूर करेगा। जब मैंने चिट्ठी पढ़ी तो मैंने आपके वाले महेश को फ़ोन किया। वो एकदम से परेशान हो गया और वो असमंजस में पड़ गया, क्योंकि वो महेश कहीं बाहर गया हुआ था और वो आठ दस दिन के बाद लौटने वाला था। साथ ही आपको देखकर मुझे मेरे पिता की याद आ गई, जिनके लिए मैं जीवन भर कुछ नहीं कर पाया था। मेरे पास हिम्मत भी नहीं थी कि मैं आपकी उम्र और भावना को देखते हुए आपको वापस भेज दूं। तब मैंने फैसला किया कि मैं आपका ये काम करूंगा। उस वृद्ध सज्जन की आंखों से आंसू बहने लगे। वो बोले कि तुम महेश को जानते नहीं हो? महेश कहने लगा, अंकल मैं उसको नहीं जानता, आपकी चिट्ठी में उनका नंबर था, मैंने उन्हें फ़ोन लगाया। इस पर वृद्ध सज्जन ने फिर से पूछा, तुम वो महेश नहीं हो? वो फिर से बोला, हाँ मैं वो महेश भी नहीं हूँ। उस पर वृद्ध सज्जन ने कहा, फिर भी तुमने मेरे लिए छुट्टी ली, मेरा काम कराया। कौन कहता है भगवान नहीं होता, कौन कहता है ईश्वर नहीं होता। यही लाइन बार बार दोहराते हुए वो वृद्ध सज्जन बस में बैठकर चले गए। महेश अपने घर पहुंचा और उस रात उसे अपने जीवन की सबसे ज़्यादा सुकून वाली नींद आई। साध संगत जी, जीवन में हम अपने रिश्तेदारों की, दोस्तों की, अपने परिवार वालों की, अपने साथ काम करने वालों की बहुत मदद करते हैं। बस इतने में ही हमारी दुनिया सिमट जाती है। पर क्या कभी हमने बिना किसी कारण के किसी अनजान की मदद की है जिसे हम जानते ना हो, पहचानते ना हो? एक बार ऐसा करके देखिएगा, हम भी ऐसी ही चैन की दशा का अनुभव करेंगे जिसे शायद हम सभी खोज रहे हैं।
अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना धन nirankar ji.